साथियों, देखिए अभी मैंने पीछे आपको कई वीडियो डाले हैं मैथमेटिक्स से रिलेटेड, जिनमें आपको शॉर्ट ट्रिक्स या ओरल सॉल्यूशंस दिए गए मैथमेटिक्स के। उसी क्रम में जो है पिछली जो है रेलवे की परीक्षाओं में आए हुए प्रश्नों को, जो इम्पोर्टेंट प्रश्न हैं, उनको हम लोग ट्रिक से या शॉर्ट ट्रिक से या ओरल मेथड से सॉल्व करने का प्रयास करेंगे। वीडियोस तो बहुत आ गए हैं अभी, लेकिन कोशिश ये करेंगे कि हम कम से कम समय लेकर के इन क्वेश्चंस को सॉल्व करें। जैसा कि मैंने आपको बताया था, ट्वेल्थ लेवल के लिए आपके पास कितना सेकंड था, पैंतालीस सेकेंड अप्रॉक्स था एक क्वेश्चन के लिए, और ट्वेल्व प्लस थ्री लेवल के लिए था आपके पास अप्रॉक्सीमेटली लगभग थर्टी फाइव सेकेंड्स। तो कहीं ना कहीं अगर जो है हम लोग पूरा लेंदी मेथड से क्वेश्चन करेंगे तो हम उसे सॉल्व नहीं कर पाएंगे। चलिए आगे चलते हैं, शॉर्ट मेथड यूज करेंगे, कुछ ट्रिक्स देंगे, कहीं ना कहीं आपको वीडियो दूसरों से डिफरेंट मिलेगा, दूसरे चैनल से डिफरेंट मिलेगा। Each exterior angle of a regular polygon measures nine degree, how many sides does the polygon have. तो सबसे पहले तो इस बात को समझ लेंगे कि इस टाइप का क्वेश्चन बहुत आता है क्वेश्चन में, और ये टोटली फार्मूला बेस्ड होता है। पॉलीगॉन पॉलीगॉन तो समझ रहे होंगे क्या करके, जैसे दो साइड हैं, अब दो साइड से तो कोई बंद आकृति तो बनेगी नहीं। जब बंद आकृति नहीं बनेगी, कम से कम तीन चाहिए साइड उसको, चार चाहिए साइड उसको, पाँच चाहिए साइड उसको, ठीक है। तो इस तरीके से जो जितनी भी आकृतियां हैं वो सभी पॉलीगॉन कही जाती हैं, यानी बहुभुज। क्या कहेंगे इन्हें, बहुभुज। तो बहुभुज पॉलीगॉन, ठीक है। अब इसमें एक्सटीरियर एंगल की वैल्यू दी गई है, एक्सटीरियर एंगल नाइन डिग्री दिया हुआ है। अब कह रहा है number of sides, number of sides कितनी होंगी, ठीक है। तो चलिए पहले हम इसमें ये देखते हैं कि इसका formula, exterior angles, the sum of the exterior angles of any polygon is three sixty degree. तो सीधा सीधा प्रश्न है कि यदि कोई पॉलीगॉन है तो sum of all exterior angles, ये ये और ये, ये ये और ये, ये लाइक this, ये वाला एंगल, ये वाला एंगल और ये वाला एंगल, इन तीनों एंगल्स का जो एडिशन होगा वो कितना होगा, three sixty degree. Angle X plus angle Y, इसको इस तरीके से लिखेंगे, angle X plus angle Y plus angle Z is equal to three sixty degree. तो अब एक्सटीरियर एंगल तो आपको क्लियर हो रहा होगा। The exterior angle of a regular n sided polygon is three sixty upon n. कहने का मतलब ये है, if the value is given nine degree, nine degree, then nine degree is equal to three sixty upon n, ठीक है। तो n is equal to क्या आ जाएगा, three sixty upon nine, n is equal to forty sides. It means there are forty sides of the polygon. Clear? चलिए आगे बढ़ते हैं, अगले सवाल पर चलते हैं। Which of the following is equivalent to, ये बार का सिंबल है यहाँ, zero point five six bar, the bar indicates repeating decimal. तो यहाँ चार विकल्प दिए गए हैं। वो ये कह रहा है कि ये जो ज़ीरो पॉइंट फाइव सिक्स है बार में, इसकी डेसिमल में वैल्यू क्या होगी, किसके बराबर है ये, ठीक है। तो देखिए इस टाइप के यदि सवाल आपके सामने कभी आ जाते हैं, ये ध्यान रखिए ये दो अंकों तक दिया हुआ है, तो दो अंकों तक दिया जाए तो सीधा सीधा fifty six upon ninety nine कर देंगे, ये ध्यान रखिएगा। सीधा सीधा कहीं पर भी आपको कोई कैलकुलेशन करने की ज़रूरत नहीं है। आपको जैसा कि मैंने बताया कि ये ट्वेल्थ प्लस थ्री लेवल पर आया है ये क्वेश्चन, तो जाहिर सी बात आपके पास थर्टी फाइव सेकेंड्स हैं केवल एक क्वेश्चन के लिए। यदि आप इसको कैलकुलेशन करने चलेंगे, एक आप इसे ट्रेडिशनल मेथड से करेंगे तो सबसे पहले हम इसकी वैल्यू पुट करेंगे, put x is equal to bar zero point five six, then hundred x is equal to zero hundred into bar zero point five six, तो आ जाएगा five six point five six bar, hundred x के इक्वल होगा ये। Hundred x is equal to क्या हो जाएगा, फिफ्टी सिक्स प्लस एक्स, ये वैल्यू एक्स के इक्वल थी इसलिए एक्स रख देंगे, ninety nine x is equal to fifty six, x is equal to fifty six upon ninety nine. तो आप इतना कैलकुलेशन करोगे क्या मतलब, मैं सीधा सीधा बता रहा हूँ, fifty six upon ninety nine value आएगी। यदि यहाँ पर आपको point zero point three four bar में दे दे, जीरो पॉइंट थ्री थ्री भी बार में दे दे, जीरो पॉइंट नाइन सिक्स भी बार में दे दे, जीरो पॉइंट थ्री टू भी बार में दे दे, यानी दो अंकों तो कोई भी संख्या दे देते हैं यदि आपको, तो उस स्थिति में आप सीधा सीधा अपॉन नाइन्टी नाइन लगा देंगे डेसिमल हटा करके। मैंने आपको मान लीजिए zero point five six bar की वैल्यू बताई five six upon ninety nine. अब मान लीजिए आप ये कहेंगे कि zero point five six two आ जाए बार में, तो इसकी वैल्यू क्या होगी, सीधा सीधा सवाल है five six two upon triple nine. अगर यहाँ पर आया था zero point two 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 bar में, तो आ जाएगा two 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 upon triple nine, यानी जितने अंक होंगे उतनी ही नीचे नौ होंगे। अगर आप इसे भी समझना चाहें तो सीधे सीधे इसको समझ सकते हैं। मान लीजिए वैल्यू हमें निकालनी है zero point two three nine की वैल्यू निकालनी बार में, तो इसको एक्स पुट कर लेते हैं। जब एक्स पुट कर लेंगे तो क्या हो जाएगा, हम इसमें थाउजेंड से मल्टीप्लाई करेंगे क्योंकि तीन अंकों तक दशमलव है। Thousand x is equal to thousand multiplied by zero point two three nine bar का, ठीक है। तो वही कैलकुलेशन होगा two three nine point two three nine bar, thousand x, thousand x is equal to क्या हो जाएगा, Two three nine plus x, तो nine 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 x is equal to क्या आ जाएगा two three nine, x is equal to क्या आ जाएगा two three nine upon nine nine nine. तो यहाँ पर सीधा सीधा सवाल है, यदि आपको दशमलव के दो अंकों बाद पूछी जाए संख्या बार में तो आप जो है इसमें अपॉन नाइन्टी नाइन कर देंगे, और यदि दशमलव के तीन अंकों तक संख्या पूछी जाए बार में तो आप इसमें सीधे ट्रिपल नाइन कर देंगे। और इसी टाइप के प्रश्न परीक्षा में पूछे जाते हैं। अगले सवाल पर चलते हैं। दिया हुआ है which is the correct ascending order of the given number. ये पहला है, दूसरा है, तीसरा है और चौथा है। चलिए क्वेश्चन पर चलते हैं। नंबर्स रिपीट कर रहे हैं, नंबर्स कौन से रिपीट कर रहे हैं, one upon three, four upon fifteen, zero point three three. तो ऐसे जब भी सवाल आ जाएं, देखिए पहली चीज़ तो ध्यान से समझना है आपको, टाइमिंग पर विशेष ध्यान देना है, जो मैनेजमेंट है। जैसा कि मैंने आपके पहले वीडियो में भी बताया है कि टाइम मैनेजमेंट बहुत ज़रूरी होता है जब भी आप किसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में बैठते हैं। ये टेंथ और ट्वेल्थ का एग्ज़ाम नहीं होता है कि आप कम लिख देंगे या ज़्यादा लिख देंगे आपको मार्किंग मिल जाएगी, रियायत हो जाएगी आपके साथ, ऐसा यहाँ पर कुछ नहीं चलता। कंप्यूटर बेस्ड पूरा पेपर होगा और कंप्यूटर बेस्ड ही पूरा सॉल्यूशन चेक किया जाएगा आपका, कॉपी चेक होगी, ओ एम आर चेक होगी, जो भी चेक हो रहा। तो उस स्थिति के लिए हमें प्रिपेयर रहना पड़ेगा। तो देखिए इस तरीके के जब भी वैल्यू आ जाए तो वन अपॉन थ्री की वैल्यू तो आपको पता ही है, सीधे सीधे डिवाइड कर लेंगे। यहाँ पर L C M D C F लेते रहोगे तो बहुत देर लग जाएगी। इसकी वैल्यू आएगी zero point three three बार, ठीक है। इसकी वैल्यू कितनी आएगी, आप तुरंत भाग देंगे, इसमें कोई बिल्कुल इफ़ और बट वाला बिल्कुल रास्ता नहीं रखेंगे। क्यों? क्योंकि यदि आप सोचेंगे अब हम क्या करें, नहीं, आपको प्रैक्टिस करनी है, किससे, डिवीज़न मेथड की प्रैक्टिस करनी है। आप डिवाइड ही करेंगे, डिवाइड ही कर लेंगे, इसी की प्रैक्टिस करेंगे तो आपको जल्दी से कुछ सोचने में समय आप बर्बाद नहीं करेंगे। पंद्रह दूनी तीस हो गया, दस बचा, पंद्रह छक्का नब्बे, पंद्रह छक्का नब्बे, तो ये रिपीट हो मारेगी और ये आ गया जीरो पॉइंट थ्री थ्री। यहाँ पर ये ध्यान देने वाली बात, दोनों संख्याएं एक सी लग रही हैं, लेकिन यहाँ पर तीन तीन कंटिन्यू हो रहा है। It means कौन सी संख्या इसमें सबसे छोटी आ रही? देखिए जीरो के बाद तीन है, तीन है और दो है, तो छोटी वाली संख्या ये आ रही, ये आ रही चार बटे पंद्रह। इससे बड़ी संख्या कौन सी आ रही है? इससे बड़ी संख्या ये आ रही, क्योंकि इसमें इसके बाद भी थ्री है, इसके बाद इसमें जीरो लगा हुआ है। It means zero point three three और इसके बाद ये आ जाएगा वन अपॉन थ्री। तो देखने में तो हमको ये लग रहा था कि सवाल में जीरो पॉइंट थ्री थ्री या one upon three first number पर आएगी, लेकिन नहीं, उल्टा आ जा रहा है। तो इसमें विकल्प संख्या जो आ रही है ये थर्ड वाली, ये वाली विकल्प संख्या सही है। तो अगर आप जो है प्रैक्टिस एक ही मेथड से क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, उसमें स्किल्ड होंगे, तो कहीं ना कहीं आपके सॉल्यूशन का टाइमिंग कम हो। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। दिया हुआ है the volume of a right circular cylinder with radius one C M and height two C M is. तो देखिए यहाँ पर आपको टोटल फार्मूला बेस्ड क्वेश्चन पूछा गया है। हालांकि इस क्वेश्चन की इस जगह पर इस वीडियो में कोई जगह नहीं बनती है, लेकिन मैं बताना उचित समझूंगा क्योंकि ये ट्वेल्थ प्लस थ्री लेवल का पेपर है, ठीक है, तो इसलिए जो है इसको समझना बहुत ज़रूरी है राइट सर्कुलर सिलेंडर को। तो राइट सर्कुलर सिलेंडर यदि हम लोग समझते हैं तो सीधा सीधा समझिए इसको। देखिए जब राइट सर्कुलर सिलेंडर की हम लोग बात करते हैं तो इसमें आता क्या है, ये देखिए, ये यहाँ से ये होती है इसकी रेडियस are base, ये जो बेस दिया गया है, ठीक है, टॉप और बॉटम ये इक्वल होता है। एक्चुअली अगर देखा जाए तो ये कैसा होता है, सर्कुलर होता है। सर्कुलर जब होता है तो इसका एरिया क्या होगा, पाई आर स्क्वायर होगा, ये आपने पढ़ा होगा। और यहाँ पर क्या देते हैं, यहाँ पर देते हैं हाइट, क्या देते हैं, हाइट, ठीक है। तो ये एक्चुअली जो फार्मूला होता है, अगर हम इसको कागज़ को लेते हैं, क्या लेते हैं, एक कागज़ को लेते हैं, कागज़ को लेते हैं ऐसे, ये कागज़ है, चलिए मान लिया ये कागज़ है, ठीक है। और जब हम इसको फोल्ड करते हैं, जब हम इसको फोल्ड करते हैं तो फोल्ड होकर के स्थिति इसकी क्या बन जाएगी, इसकी स्थिति कुछ इस तरीके से बन जाएगी, ठीक है। कैसी बन जाएगी स्थिति इसकी, कुछ इस तरीके से बन जाएगी। और यही कागज़ फोल्ड होकर के हमारा बन जाएगा एक सिलेंडर। क्या बन जाएगा, सिलेंडर। तो एक्चुअली यदि हम फार्मूले का बेस देखें, फार्मूले का बेस देखें तो फार्मूले का बेस केवल निकल करके ये आता है कि ये एरिया, जैसे ये रेक्टेंगल होता है, क्या होता है, रेक्टेंगल होता है, रेक्टेंगल होता है। जब रेक्टेंगल है तो ये लेंथ है और ये इधर आ गई है ब्रीथ। तो एरिया इसका क्या होता है, एरिया इसका होता है एल इंटू बी, ये तो होता है। अब चूंकि ये फोल्ड होकर के यहाँ पर क्या बन गया है, एक सर्कुलर एरिया बन गया। कैसा बन गया, सर्कुलर, सर्कल एरिया। तो जब ये बन गया है तो इसके एरिया क्या होता है, pi r square, where r is the radius.
क्या है? रेडियस है। तो इसमें हाइट का यदि मल्टीप्लाई कर दें, base into height, base into height, area of the base, area of the base, ये area of the base into height. जब हम लोग हाइट का मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमारा वॉल्यूम निकल करके आ जाएगा। तो हमारा वॉल्यूम क्या होता है? Volume of a right circular cylinder is equal to pi r square h. इसको अगर हम लोग डिवाइड करते हैं तो सीधा सीधा पाई आर स्क्वायर क्या है, एच क्या है, पाई आर स्क्वायर है एरिया ऑफ the base और एच क्या है, हाइट। ठीक है, तो इस फार्मूले को समझेंगे, रटने की बजाय समझेंगे। तो जो ये फार्मूला आ रहा है पाई आर स्क्वायर, यहाँ पर क्या करेंगे हम लोग, वैल्यू पुट कर देंगे। क्या करेंगे? वैल्यू पुट कर देंगे। आर क्या दिया हुआ था? आर दिया हुआ था one C M, h is equal to क्या दिया था, टू सी एम, और वॉल्यूम पूछा किसमें है, सेंटीमीटर क्यूब में पूछा था। तो सीधा सीधा हम लोग वॉल्यूम निकाल लेंगे, पाई आर स्क्वायर एच. कोई बड़ा कैलकुलेशन नहीं, पाई की वैल्यू उन्होंने दे दी थी, आर की वैल्यू दी हुई है, एच की वैल्यू दी हुई है। जब कैलकुलेशन करेंगे forty four upon seven value आ जाएगी। तो हम लोग इसमें देखेंगे फोर्टी फोर अपॉन सेवन कौन सा क्वेश्चन आ रहा है, सॉरी, तो फोर्टी फोर अपॉन सेवन आ रहा है, ये चौथा नंबर का विकल्प आ रहा है। तो हमारा चौथा नंबर का विकल्प ये सही है। ठीक है, <clears throat> ये देख लीजिए सॉल्यूशन, और इसके जो फार्मूला है इसको समझना बहुत ज़रूरी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है the mean deviation of the data three ten ten four seven ten and five is. तो यहाँ पर बहुत ध्यान से समझेंगे सवाल को कि हमें करना कैसे है। देखिए, यदि हम इसको प्रॉपर मेथड से करेंगे तो बहुत टाइम चला जाएगा, और जैसा कि मैंने आपको बताया आपके पास समय अभाव रहेगा। जो दूसरे क्वेश्चंस हैं जिनमें आपको अधिक समय चाहिए उनके लिए मैथमेटिक्स ही एक ऐसा विषय है जो आपके लिए समय बचा सकती है। तो सीधा सीधा इसमें करते क्या हैं, हम लोग यहाँ से ही सॉल्यूशन करते चलेंगे, यहाँ से ही सॉल्यूशन करते चलेंगे। सबसे पहले इन सबको जोड़ देंगे। क्या कर लेंगे, जोड़ लेंगे। देखिए, जब आप पेपर में ही इसे करते चलेंगे तो आपके लिए समय बहुत कम हो जाएगा। अभी देखिए, अगर आप काउंट करेंगे इस समय को तो ये मेरे ख्याल से पाँच से छः सेकंड में सवाल हो जाएगा। देखिए, दस तीन तेरह, दस तेईस, चार सत्ताईस, सात चौंतीस, दस चवालीस, पाँच उनचास, कितना आ गया, फोर्टी नाइन आ गया। कितना आ गया, फोर्टी नाइन आ गया। कितनी संख्याएं थी, एक दो तीन चार पाँच छः सात थी, सात का बाद सात आ जाएगा। अब एक एक संख्या से घटाते चलेंगे, चार बचा, इधर से घटाएंगे कितना बचेगा, तीन बचा, इधर से घटाएंगे कितना बचा, तीन बचा, इधर से घटाएंगे कितना बचा, तीन बचा, कितना बचा? तीन बचा। और इधर से घटाएंगे कितना बचेगा? जीरो बचेगा। इधर से घटाएंगे कितना बचेगा? दस में से तीन बचेगा, और पाँच में से घटाएंगे कितना बचेगा? दो बचेगा। जोड़ो, फिर इनको जोड़ देते हैं, चार तीन सात, तीन दस, तीन तेरह, तीन सोलह, दो अठारह। संख्या कितनी थी? सात। इतनी देर लगा, अठारह बटे सात, अठारह बटे सात, अठारह बटे सात। चलिए मैं एक बार फिर से इसको रिपीट करता हूँ। बहुत ज़्यादा इस लेंदी क्वेश्चन को पाँच से छः सेकेंड लगेंगे। आइए मैं इसको रिपीट करता हूँ फिर से। चलिए रिपीट करते हैं इसको, ठीक है। देखिए मैंने सबसे पहले आपसे क्या कहा है कि इन सभी संख्याओं को हमें जोड़ लेना है। जैसे ही संख्या आपके सामने आए और मीन डेविएशन के बारे में पूछा जाए तो आप तुरंत इन सभी को जोड़ लेंगे। आपने इसका एडिशन क्या निकाला था? फोर्टी नाइन। संख्या कितनी थी? सेवन। कितना आ गया? सेवन। बस अब इन सबको तुरंत उसी के नीचे घटा करके लिख देंगे। प्लस माइनस का कोई आपको हेडेक नहीं लेना। सात तीन चार, सात तीन दस, सात तीन दस, सात में से चार चला जाएगा तीन बजेगा, सात में सात गया जीरो, सात में से दस गया तीन और सात दो, ठीक है। अब इनको फिर हमें जोड़ लेना है, कोई एक्स्ट्रा प्रोसेस नहीं करना है आपको। चार तीन सात तीन दस तीन तेरह तीन सोलह दो अठारह, कितना आ गया? अठारह और बटे सात। ये आपका आंसर सामने रखा हुआ है। और यदि आप इसको ट्रेडिशनल मेथड से करेंगे तो करते रहेंगे, आप संख्याएं देखते रहेंगे, टेबल बनाएंगे, चार्ट बनाएंगे, मैप बनाएंगे, बहुत सारा कुछ करते रहिएगा, लेकिन समय आपका वेस्ट जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। Vishnu travels equal distance at speed of ten K M per hour, thirty K M per hour and eight K M per hour, और उसे टोटल समय लगा फिफ्टीन पॉइंट फाइव मिनट्स। तो उसने टोटल कितना डिस्टेंस कवर करा? अब देखिए फिर मैं इसको आपको शॉर्ट मेथड से करवा दूंगा, आपको बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा तीन से पाँच सेकेंड लगेंगे, इससे ज़्यादा नहीं लगना चाहिए। इससे ज़्यादा लगता है तो कहीं ना कहीं आप स्किल्ड नहीं है, आपकी प्रैक्टिस में कमी है। देखिए आप सबसे पहले तो नीचे लिख लीजिए ten K M per hour, thirty K M per hour, eight K M per hour, ठीक है। अब इसको हम लोग एक एक किलोमीटर में बांट लेते हैं, ठीक है, एक एक किलोमीटर में बांट लेते हैं। एक किलोमीटर जाने में कितना समय लग रहा है? साठ में भाग दे दो भैया, जब एक किलोमीटर में जाना है हमको और कितने साठ मिनट होते हैं एक घंटे में, होते कि नहीं होते? तो तुरंत आप जो है साठ में भाग दे देंगे बिना सोचे समझे, तो कितना आ जाएगा? छः मिनट। तीस का भाग देंगे कितना आ जाएगा? दो मिनट। और इसका भाग दे देंगे, आठ का भाग देंगे तो आ जाएगा सात दशमलव पाँच मिनट।
अब ज़रा हम मोटा मोटा सा कैलकुलेशन कर लेते हैं। एक किलोमीटर की डिस्टेंस यदि कवर करता है तो देखिए अब टू किलो के एम दिया हुआ है तो ये आ जाएगा zero point six six approx, ठीक है। और चार किलोमीटर तीन हिस्सों में बटेगा नहीं, एक kilometre zero point three three आ जाएगा, कहीं ना कहीं तीन किलोमीटर ही आ रहा है, ठीक है। तो जोड़ लेते हैं, कितना आ जाएगा, छः दो आठ सात पंद्रह दशमलव पाँच मिनट, ठीक है, पंद्रह दशमलव पाँच मिनट। और यही समय वो लगा रहा था, यानी टोटल डिस्टेंस उसने कवर करा है तीन किलोमीटर। कितना कवर करा है, तीन किलोमीटर, जिसमें एक किलोमीटर वो चला है दस किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से, एक किलोमीटर चला वो तीस किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से, और एक किलोमीटर चला वो आठ किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से। मैं इस सवाल को फिर रिपीट करता हूँ, आप तुरंत इसमें एक किलोमीटर में कितना समय लिया गया प्रत्येक के लिए निकाल देंगे। अगर ऐसा नहीं करेंगे तो आप सवाल करते रहेंगे। देखिए हम इसको ट्रेडिशनल मेथड से देखते हैं कितना टाइम लगा इस सवाल को। अगर हम लोग ट्रिक से लगाया, ओरल लगाया तो कितना समय लगा, तीन से पाँच सेकेंड समय लगा। और यदि हम इसी को अभी ट्रेडिशनल मेथड से लगाते हैं तो ट्रेडिशनल मेथड से देख लीजिए कितना समय लगता है। Let the distance travelled by Vishnu is equal to x with eight K M, thirty K M and ten K M per hour of speed, ठीक है, हमने मान लिया। तो कितना हो गया, टाइम is equal to क्या होता है, टाइम is equal to क्या होता है, डिस्टेंस अपॉन स्पीड। तो डिस्टेंस कितना हो गया भाई, एक्स अपॉन स्पीड कितनी हो गई, एट के एम। दूसरे के लिए क्या आ जाएगा, एक्स अपॉन थर्टी, और तीसरे के लिए क्या आ जाएगा, एक्स अपॉन टेन। अब जब इनको हम लोग जोड़ेंगे क्या आ जाएगा, x upon eight plus x upon thirty plus x upon ten is equal to आएगा fifteen point five upon eight plus x upon thirty plus x upon ten is equal to fifteen point five और थर्टी वन अपॉन टू आ जाएगा। अब इसको हम एल सी एम लेंगे, क्या लेंगे, एल सी एम लेंगे, फिर डिनोमिनेटर इक्वल करेंगे। जब डिनोमिनेटर इक्वल कर लेंगे उसके बाद हम कैलकुलेट करेंगे x की वैल्यू। तो कहीं ना कहीं जो टाइम मैनेजमेंट है वो हमारा डिस्टर्ब करेगा। तो जो प्रोसेस आपको दिया हुआ है, जो मेथड आपको दिया हुआ है, this is the best method, oral solution method. Three to six second में आप ये क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद साथियों।